Hi guys, welcome back to our channel. दोस्तों, आज हम 5 अप्रैल 2024 को रिलीज हुई telugu movie the family star की स्टोरी देखने वाले हैं। ये मूवी बहुत ही औसम है, शायद आप लोगों को भी पसंद आए। ये मूवी रोमांटिक कॉमेडी और फील गुड है। मूवी का वन लाइन देखते हैं। मूवी का हीरो गोवर्धन, उसके माँ पिताजी नहीं है। वो अपनी दादी के साथ अपने दो भाई, दो भाभी और बच्चों के साथ रहता है। वो एक मिडिल क्लास फैमिली का है। इंदु नाम की कॉलेज स्टूडेंट उसके घर में आती है और उसके परिवार के करीब हो जाती है। गोवर्धन और इंदु की दोस्ती प्यार में बदल जाती है। गोवर्धन को इंदु के बारे में पता चलता है तो वो टोटल चेंज हो जाता है। ऐसा क्या किया इंदु ने, देखने के लिए चलते हैं मूवी के अंदर। मूवी की शुरुआत बहुत बड़े बंगले से होती है। वहाँ हीरोइन इंदु बहुत ही उदास बैठी रहती है। वहाँ बैठी औरतें पूछती हैं, तुम्हारी शादी होने वाली है, तुम क्यों इतना उदास बैठी हो, जैसे कि तुम किसी एग्जाम में फेल हो गई हो। इंदु कहती, हाँ मैं एग्जाम में फेल हो गई हूँ। वो कहती है कि कोई बात नहीं, अगले साल फिर से एग्जाम दे देना। वो कहती है, नहीं, जीवन में ये एग्जाम सिर्फ एक बार ही आता है, उसमें मैं फेल हो गई। वो फ्लैशबैक बताती है। हीरो गोवर्धन को दिखाते हैं, वो बोरी को लेकर कहीं भाग रहा है। उसको देख उससे पहले सब भागने लगते हैं। कुछ औरतें उसे लॉक करती हैं, फिर भी वो दौड़ता हुआ रेशन दुकान की लाइन में खड़े हो जाता है। वहाँ खड़ी लड़कियाँ उसे देख फ्लर्ट करती हैं। दुकान में एक आधार कार्ड का एक किलो प्याज देते हैं। सब लोग अपना अपना आधार कार्ड लेकर खड़े रहते हैं। वो बहुत सारा आधार कार्ड लाए रहता है। दुकान वाला उसे पूछता है, कितना सारा कार्ड तुम कहाँ से लाए? वो कहता है, ये सब मेरे घर वालों का है। उसके घर को दिखाते हैं। उसकी भाभी बच्चों के लिए डोसा बना रही है। वो देखता है कि उसकी भाभी ज़्यादा आटा डाल के डोसा बना रही है। वो कहता है, हटो मैं बनाता हूँ। बच्चे सब चिल्लाते हैं, चाचा को डोसा मत बनाने दो। वो एकदम पतला डोसा बनाता है और कहता है, देखो ये कितना क्रिस्पी है, ऐसा डोसा ही बच्चों को पसंद आएगा। मोटा डोसा खाने से बच्चे स्कूल में सो जाएंगे। उसकी भाभी डोसा को फूंक मारते ही बच्चों के प्लेट में चला जाता है। बाहर बड़े भाई के बेटे की रोने की आवाज़ आती है। वो देखता है कि भाभी उसे डांट रही है। वो नए जूता मांग रहा है। हीरो जाकर कहता है, कल दिलवा दूंगा। वो देखता है कि उसका भाई नशे में सो रहा है। वो भाभी से पूछता है कि भैया कब आए? वो कहते हैं कि वो कब आते हैं और कब जाते हैं किसी को भी पता नहीं। हीरो एक मिडिल क्लास फैमिली का है। उसके घर में वो अकेला ही कमाता है। उसकी एक दादी है, दो भाई हैं, दो भाभी और पांच बच्चे हैं। वो बजट के हिसाब से फैमिली को रन करता है। 25 साल की उम्र में पूरी फैमिली की जिम्मेदारी उसी की रहती है। वो हैदराबाद के एक कंपनी में सिविल इंजीनियर है। उसका दूसरा भाई बिजनेस के लिए उससे पैसा मांगता है। वो कहता है, 2-3 दिन में मैं दे दूंगा। ऑफिस के लिए तैयार होता है। उसकी दादी बड़े मजे से कॉफी पीती है। वह उसे डांटते हुए कहता है, शुगर रख के तुम कॉफी पी रही हो, वॉकिंग नहीं जाती हो, जिम नहीं जाती हो, योगा भी नहीं करती हो, हम सबके लिए तू एक ही तो है, तू अच्छी रहेगी तभी तो हम सब अच्छे रहेंगे। वो जाने लगता है। दादी उसे बुलाती है और उसके पैर में काला टीका लगाती है और कहती है, मेरे बच्चे को किसी की नजर न लगे। दादी गोवर्धन से कहती है, तुम भी शादी कर लो, कब तक अपने भाई के बच्चों को देखते रहोगे। वो कहता है, भाई के बच्चे मेरे बच्चे हैं, दोनों भाभियां बहुत अच्छी हैं, इसलिए सब कुछ ठीक से चल रहा है। मेरी वाली पता नहीं कैसी होगी। वो अपनी दादी के साथ एक दोस्त की तरह रहता है। हीरो पेट्रोल भी इतना डालता है कि बाइक ठीक पेट्रोल बंक के पास आकर पेट्रोल खत्म हो जाता है। वो एक ट्रक को पकड़कर पेट्रोल बंक तक आता है। ऑफिस में लिफ्ट रहता है, फिर भी वो सीढ़ी पर चढ़ता हुआ आता है। सिक्योरिटी पूछता है कि सर आप क्यों लिफ्ट में नहीं आते?
वो कहता है कि सीढ़ी से चढ़ के आने से शुगर बीपी नहीं होगा, सिगरेट है शराब है बोल के पीने से हमारा हेल्थ डैमेज हो जाएगा। मैं अपने हेल्थ को डैमेज नहीं करना चाहता, मेरे ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं। ऑफिस में एक लड़की तीन साल से उसे प्रपोज करती है। वो उसे पूछती है मुझ में क्या कमी है। वो कहता है कोई पागल ही तुम्हें इनकार करेगा, इतनी खूबसूरत जो हो, लेकिन तुम्हारी कंडीशन वो मुझसे नहीं होगा। वो एक लड़की के पास ले जाकर पूछती है इसे तुम पसंद करती हो। वो कहती है ऑफकोर्स। वो पूछती है तो इसे शादी करोगी। वो कहती नहीं, ये अपने साथ दादी, भाई, भाभी और बच्चों के साथ रहता है, मुझे नहीं चाहिए ऐसा लड़का जो मुझसे नहीं अपने परिवार से प्यार करता हो। वो उसे हाथ जोड़ के वहाँ से चली जाती है। हीरो पूछता है लड़की ने क्या कहा। वो बताती है कि उसने कहा कि मुझे वार्डन नहीं पति चाहिए, जो लड़की से प्यार करेगा उसे ही हर लड़की चाहेगी। सब तुम्हारे जैसे लड़के को देख के तारीफ करेंगे, लेकिन कोई तुमसे शादी करने के लिए तैयार नहीं होगा। वो कहता है तो सब जाके डूब मरो। रात को अपने भाई को लेने वाइन शॉप जाता है, लेकिन उसका भाई बाइक में उसके साथ नहीं आता, ऑटो में बैठ जाता है। प्रसन्न में दिखाते हैं। वो औरत पूछती है इस लड़के में क्या खूबी है, घर का काम करता है, खाना बनाता है, बच्चों को स्कूल भेजता है, इसमें क्या मर्दों वाली बात है। इंदु आगे बताती है एक दिन गोवर्धन के अंकल के दुकान में कुछ गुंडे उस दुकान को खाली करने को कहते हैं। वहाँ गोवर्धन आकर अपने अंकल से कहता है ये जगह आपका है, कोई भी आपसे छीन नहीं सकता। वो गुंडा कहता है जाओ यहाँ से, घर में सब्जी लेके दो, घर की औरतों के काम पे हेल्प करो। ये सुनते हुए टेंशन हो जाता है। वो कहता है मैं सब्जी भी लाकर देता हूँ और तुम्हारे जैसे लोगों से निपटना भी मुझे आता है। वो सबको मारने लगता है। डर के वो गुंडा वहाँ से चला जाता है। रात को गोवर्धन अपने रूम में जाने के लिए जाता है। बाहर उसकी दादी वॉकिंग करती है। उसे देख के वो कहता है थोड़े स्पीड से चलो, धीरे धीरे चल रही हो, चलते समय पसीना आना चाहिए। वो पूछती तुम कहाँ इतनी स्पीड से जा रहे हो। वो कहता है कि मैं अपने प्लेस में जा रहा हूँ, वहाँ मैं अपनी दुनिया में शांति से सोकर सुबह फ्रेश होकर आऊंगा। वो कहती है तुम्हारा स्पेस मैं रेंट में दे दी हूँ। वो कहता है किससे पूछ के तुमने रेंट में दिया, कौन है ऊपर, अभी जाकर गर्दन पकड़ के बाहर भगाता हूँ। वो उस रूम का डोर ओपन करता है। वो देखता है कि एक लड़की खड़ी है। वो उसके पास जाता है। वहाँ इंदु रहती है। इंदु को देखते उसके होश उड़ जाते हैं। वो पूछती है कि कौन हो तुम। वो कहता है कि मैं हाउस ओनर हूँ। वो कहती मैं शाम से आपका इंतजार कर रही थी। सुबह से लेके शाम तक सबके मुंह में सिर्फ गोवर्धन गोवर्धन ही आ रहा था। सब आपके ऊपर डिपेंड है। टैप में पानी नहीं आ रहा है, गोवर्धन को बुलाऊं। लाइट नहीं जल रहा है, गोवर्धन को बुलाऊं। आपको देखने मेरी आंखें तरस गई थी। मैं जब तक यहाँ पर हूँ मैं भी गोवर्धन गोवर्धन बोल के बुलाया करूंगी, तुम्हारी फैमिली मेंबर की तरह। वो वहाँ से अपने कपड़े लेकर जाने लगता है। वो सुनिए जी बोल के बुलाती है। उसे लगता है जैसे कोई पत्नी अपने पति को बुला रही है। वो उसे गुड नाइट बोलती है। उसके तो होश ही उड़ जाते हैं। वो कुछ सोचते हुए नीचे आता है। दादी कहती क्या हुआ, गर्दन पकड़ के नीचे लेके आने वाले थे। वो दादी को मजाक से मारने के लिए हाथ उठाकर कहता है मुझसे पूछ के देना था। दादी के हाथ में अपना कपड़ा देकर कहता है बेड में मेरे लिए भी स्पेस रखना, मैं आऊंगा। अगले दिन वो अपने दोस्त की दुकान में जाता है। वो कहता है मैंने ही उस लड़की को तुम्हारा घर रेंट में दिलवाया। हीरो पूछता है कौन है वो लड़की? वो बताता है वो कॉलेज में पढ़ रही है, इस कॉलोनी में उसे क्रेट में घर चाहिए था। उसने मुझसे पूछा, मैंने कहा एक घर है लेकिन वहाँ वो तुम्हें नहीं रहने देगा, वहाँ बच्चे और उसकी फैमिली रहते हैं। वो कहती मुझे ऐसे ही घर पसंद है, मैं उनके साथ मिलकर रहूंगी। वो कहता है वो बहुत ही गुस्से वाला है। इंदु कहती मैं एडजस्ट कर लूंगी। वो घर जाता है। बच्चे सब बिरयानी खाने के लिए जिद करते हुए रोते हैं। वो पूछते हैं क्या वो बच्चे क्यों रो रहे हैं? उसकी भाभी बताती है ऊपर वाली लड़की बिरयानी ऑर्डर करके मंगाई है, तब से बच्चे खाना नहीं खा रहे हैं, बिरयानी खाने की जिद कर रहे हैं। वो बच्चों से कहता है हम महीने के फोर्थ संडे दोपहर को ही बिरयानी खाते हैं, महीने में सिर्फ एक बार, अचानक से मांगने से कहाँ से आएगी बिरयानी। डिलीवरी बॉय आइसक्रीम लेकर आता है। वो कहता है सर आइसक्रीम। दादी कहती हमारी ऐसी किस्मत कहाँ कि हम आइसक्रीम खाएं, ऊपर जाओ। सुबह फिर से बच्चे रोने लगते हैं। वो आकर पूछता है अभी तक बिरयानी को लेकर रोना बंद नहीं हुआ? दादी कहती है वो लड़की पूरी खिचड़ी मंगाई है। वो कहता है वो अपने आप को समझती क्या है, गुस्से से जाता है। इंदु को देखकर कहता है बाहर से खाना मंगाकर खाओगी तो अच्छा नहीं रहेगा, नीचे बच्चे हैं, वो जो भी देखते हैं जिद करते हैं, बाहर जाकर खाओ नहीं तो घर में बना के खाओ। वो कहती बच्चों को कुछ चाहिए तो मैं मंगवा देती हूँ। गोवर्धन गुस्सा आ जाता है। वो कहता है क्या मेरे पास पैसे नहीं हैं जो हम तुमसे लेके खाएंगे, जो भी बोलना है सोच समझ के बोलो। वो कहती ठीक है, मुझसे गलती हो गई, मैं सामान सेट कर नहीं पाई इसलिए बाहर से मंगवा ली थी, अब घर में बना के खाऊंगी। वो जाने लगता है। वो सुनिए जी बोलती है। ऐसे बोलते उसके तो होश ही उड़ जाते हैं। वो कहती मुझे आयरन बॉक्स चाहिए, कॉलेज के लिए टाइम हो रहा है। वो आयरन बॉक्स को लेकर जाने के लिए निकलता है। दादी पूछती है क्या इतने गुस्से से गया था, क्या हुआ? वो कहता उसे कपड़ा प्रेस करना है। दादी कहती है तुम क्यों ले जा रहे हो, बच्चों को दे दो, वो ले जाएंगे। वो कहता है बच्चे पढ़ रहे हैं। वो बच्चों को देखती है बच्चे खेलते हैं। वो कहते है बच्चे खेल रहे हैं, उन्हें डिस्टर्ब मत करो। और दादी को जाए यहाँ से बोल के प्रेस लेकर ऊपर जाता है और इंदु को कपड़े प्रेस करके देता है। और इंदु से कहता है कि सब काम सीख लेना चाहिए क्योंकि इंदु को प्रेस करना नहीं आता। हीरो ऑफिस में होता है तभी उसके दोस्त का फोन आता है। वो बताता है कि उसका भाई शराब की दुकान में बैठा है, दुकान वाला उसे शराब नहीं दे रहा है। गोवर्धन दुकान वाले से कहता है कि मेरे भाई को जो चाहिए दे दो, मैं पैसा ट्रांसफर कर दूंगा। दुकान वाला कहता है कि तुम्हारे भाई को पागल खाना भेज दो, उसके कारण हम लोग रोज परेशान होते हैं। ये सुनते गोवर्धन को बहुत गुस्सा आता है। वो दुकान वालों को डांटता है। शाम को हीरो अपने बॉस के साथ एक क्लाइंट से मिलने मॉल जाता है। वो देखता है कि उसकी पूरी फैमिली इंदु के साथ पार्टी कर रही है। वो दादी को देख के कॉल करता है। वो फोन को काट देती है। वो घर जल्दी पहुंचकर उनका इंतजार करता है। उसे देखते सब चुपचाप चले जाते हैं। इंदु कहती है मैं अकेले बाहर जा रही थी, सोचा सबको साथ लेके चलूं। सब बहुत खुश थे। दादी तो बच्चों की तरह एंजॉय कर रही थी। कभी भी दादी को बाहर लेकर भी जाया करो। उसके जाने के बाद हीरो सबको डांटता है, तुम लोगों को किसने कहा बाहर की लड़की के साथ खाना खाने को? वो कौन है जिसके साथ तुम लोग इतना घुल मिल रहे हो? ऐसे लोग हमारे बीच लड़ाई करवाते हैं। टीवी में हम देखते हैं ना, बगैर पहचान वालों के साथ नहीं जाना चाहिए। आज के बाद से वो लड़की यहाँ नहीं आना चाहिए, तुम लोग भी ऊपर नहीं जाओगे। सबसे प्रॉमिस मांगता है। बच्चे प्रॉमिस करते हैं, दादी भी प्रॉमिस करती है। वो देखता है कि इंदु बाहर खड़ी है और उनकी बातें सुन रही है। वो गुस्से से ऊपर चली जाती है।
वो दादी से पूछता है, ये कब आई? वो कहती बहुत देर पहले। वो पूछता, तुम क्यों नहीं बताई? वो कहती कि तुमने तो बीच में गैप ही नहीं दिया। वो इंदु को बुलाते हुए आता है। वो गुस्से से डोर को लॉक कर देती है। सुबह उसे मनाने कॉफी लेकर जाता है और कहता है, मैंने तुम्हारे लिए स्पेशल बनाया है। वो कॉफी को नीचे फेंक देती है। उसे बार बार मनाता है। एक दिन बस स्टैंड पर इंदु बस के लिए वेट करती है। गोवर्धन उसे कहता है कि गलती तुम्हारी है, मेरी बातें तुम्हें नहीं सुननी थी। घर में सब अच्छी बातें और बुरी बातें करते हैं, तुमको किसने कहा मेरी बातें सुनने को? इंदु उसे सुनिए जी बोल के बुलाती है। वो अपने छाती पर हाथ रख लेता है क्योंकि ऐसे बुलाते उसका हार्ट बीट बहुत तेज से धड़कता है। वो उसे कॉलेज छोड़ने को कहती है। वो कहता है कि यहाँ से कॉलेज 40 किलोमीटर दूर है, पेट्रोल ज़्यादा लगेगा। वो कहती मैं पेट्रोल डलवा दूंगी। वो इंदु को कॉलेज छोड़ता है। वो उसे कहती है शाम को 5 बजे कॉलेज छूटेगा। वो उसे देखता है। ऐसे ही दोनों की दोस्ती हो जाती है। गोवर्धन इंदु को ऑफिस भी लेकर जाता है। वो लड़की इंदु को देखकर जलस होती है। ऐसे ही इंदु उसके परिवार के साथ क्लोज हो जाती है। एक दिन उसके घर में एक आदमी घुस जाता है और खाना खाने लगता है। पूछने से बताता है कि इस घर के बड़े बेटे ने मुझसे 8 लाख उधार लिया है। वो गोवर्धन की भाभी को देखकर कहता है, मेरा पैसा लौटा दो, नहीं तो मेरे पास आ जाओ। उस आदमी का कंस्ट्रक्शन वर्क चलता है। ऑटो में गोवर्धन की भाभी आती है। उसे देखते ही वो बहुत ही खुश हो जाता है। उसी ऑटो में उसकी सारी फैमिली उतरती है। गोवर्धन सबको एक जगह में बैठाता है और बच्चों से कहता है कि आज मैं तुम लोगों को कुछ सिखाने वाला हूँ जो किसी किताब या क्लास में नहीं सिखाते। हमारी फैमिली के साथ या फैमिली की लेडीज के साथ कोई भी बुरी नज़र से देखेगा तो जो मैं करने वाला हूँ वही तुम लोग भी करना। तुम लोग देखो, डरना नहीं। वो वहाँ पे खड़े लोगों को मारता है। फिर उस आदमी के पास जाकर कहता है, तुम्हारे घर में भी औरतें हैं, कहीं उनको भी ऐसा ना हो। रात को गोवर्धन का भाई नशे में आता है। गोवर्धन उसे बात करता है, तुम क्यों ऐसा कर रहे हो? क्या प्रॉब्लम है तुमको? क्यों ऐसे पीते हो? मैंने तुम में अपने पिताजी को देखा है। बच्चों को फीस भरना मेरे लिए भार नहीं है, मैं उनके लिए करता हूँ, वो मेरा कर्तव्य है। अगर वही तुम करोगे तो वो प्यार है। बस बहुत हो गया, अब सब खत्म कर दो। मेरी आंखों के सामने मैं तुम्हें ऐसे नहीं देख सकता। तुमको किसके ऊपर गुस्सा है? मेरे ऊपर ना। मुझे मारो ताकि तुम्हारा गुस्सा ठंडा हो जाए, तुम फिर से नॉर्मल हो जाओ और अपने हाथ में बुक लो। वो गोवर्धन को मारता है और रोते हुए वहां से चला जाता है। इंदु दादी से पूछती है, दोनों के बीच क्या हुआ? दादी फ्लैशबैक में बताती है, गोवर्धन का भाई एग्जाम देकर आता है। उसकी वाइफ पूछती है, क्या हुआ? वो कहता है कि फालतू का सवाल पूछ रहे थे, मैंने एग्जाम नहीं दिया, अगले साल दे दूंगा। गोवर्धन कहता है, वो कुछ भी सवाल करे तुम्हें क्या, तुम्हें सिर्फ जवाब लिखना है, हमको सिर्फ काम से मतलब होना चाहिए। बच्चों की फीस भर के देखो तभी तुम्हें पता चलेगा मैं सारी जिम्मेदारी उठा ले रहा हूँ बोल के। तुम ऐसे मत रहो, तुम्हारा भी कुछ फर्ज बनता है। ये सुनते हुए बहुत टूट जाता है। तब से उसे शराब की लत लग गई। गोवर्धन अपने आप को दोषी ठहराता है क्योंकि उसके कारण उसका भाई शराबी बन गया। कहीं बच्चे ये ना कह दे तुम्हारे कारण मेरे पिताजी शराबी बन गए हैं, अगर ऐसा हुआ तो मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा। सुबह छत पर गोवर्धन उदास बैठा रहता है।
इंदु से पूछती कितने लीफ है इस ट्री में? वो उसे देखता है। वो कहती है मैंने समझा तुम ट्री में कितनी लीफ काउंट कर रहे हो। वो पूछती क्या हुआ, तुम उदास हो, कल की बात को लेकर दुखी हो गए? वो कहता नहीं, मैं बहुत खुश हूँ, इतने सालों बाद मेरा भाई मेरी तरफ देखा, मुझे मारा, मेरी गलती थी, मैंने सबके सामने उसे डांटा। इंदु उसे आठ लाख रुपए देती है और कहती है जाके उस आदमी को दे दो। वो लेने से इनकार करता है। वो कहती मैं ये अपनी फीस के लिए रखा था, मैं देख लेती हूँ, तुम उस आदमी को पैसा देकर आओ, कहीं फिर से उधर ना आ जाए। वो कहता आने दो, वो मुझे मारेगा तो मैं भी उसे मारूंगा। वो कहती तुम सबका ध्यान रखते हो, तुम्हारा ध्यान रखने के लिए कोई होना चाहिए। वो उसे पूछता है क्या तुम मुझे लाइफ लॉन्ग देख लोगी? वो कहती हाँ। वो कहता मेरे ऊपर बहुत सी जिम्मेदारियां हैं। वो कहती मैं शेयर कर लूंगी, मेरी लाइफ मेरी फैमिली को देखने में चली जाएगी, तुम्हारे लिए टाइम नहीं रहेगा। वो कहती है उस फैमिली में मैं भी एक हूँ। वो कहता है मैं बहुत गुस्से वाला हूँ। वो कहती चुप रहो और उसे किस देती है। प्रसन्न में दिखाते हैं। औरतें कहती हैं तुमने उसे क्यों किस किया? वो कहती है उसे देख के उसको किस करने की इच्छा होती है। इंदु को कॉलेज से घर आने का समय होता है। गोवर्धन उसे प्रपोज करने की तैयारी करता है। बच्चों से कहता है जैसे इंदु आएगी तुम सब लोग वेलकम इंदु चाची बोल के बोलना। बच्चे कहते हैं इंदु तो हमारी दीदी है। वो कहता है वो तुम्हारी दीदी नहीं, आज से चाची है। तभी वहाँ पर एक आदमी आके बुक देता है और कहता है कि इंदु जी का बुक प्रिंट हो गई। पहले तो वो बुक गोवर्धन को नॉर्मल लगती है, फिर वो उस बुक को देखता है तो उसे मालूम पड़ता है कि वो बुक उसके नाम से है और वो बुक उसके परिवार वालों पर लिखी गई है। ये देख के गोवर्धन को बहुत गुस्सा आता है। वो इंदु के कॉलेज जाता है। वहाँ जाके उसे पता चलता है कि इंदु मिडिल क्लास फैमिली के ऊपर थीसिस लिखने के लिए उसने गोवर्धन के घर को रेंट पर लिया। वो उस पर भड़क जाता है, तुम कैसे हमारी फैमिली के ऊपर बुक लिख सकती हो, इसलिए तुम मेरी फैमिली के साथ क्लोज रही। वो कुछ कहने आती है, वो उसे एक थप्पड़ मारता है और बुक को पढ़ने लगता है। उसमें उसके बड़े भाई के बारे में लिखा रहता है। वो हमेशा नशे में रहता है। उस पेपर को फाड़ देता है। इंदु से पूछता है तुम्हें क्या मालूम उसके बारे में, इंडिया के सिविल एग्जाम में तीन बार टॉप आ चुका है। दूसरे पेपर में लिखा रहता है मिडिल क्लास के बच्चे हर चीज़ को सेक्रीफाइस करते हैं, खाना, कपड़ा। वो उसे कहता है कि तुमने मुझे और मेरी फैमिली को जजमेंट किया। वो कहती है ऐसा नहीं है। वो उसे कहता है कि इसलिए तुमने मुझे किस किया। बुक को उसके ऊपर फेंक के चला जाता है। ऑफिस आता है। उस बुक में जो लिखा है उसे बार बार याद आता है। तभी उसकी नज़र उसके लैपटॉप की स्क्रीन पर जाती है। वो एक बहुत बड़े बिजनेसमैन के साथ खड़ा है। वो उस बिजनेसमैन को देखने जाता है। वो बिजनेसमैन गोवर्धन को देखते ही पहचान जाता है। गोवर्धन के ग्रेजुएशन के दिन उसने अपनी कंपनी का ऑफर दिया था, लेकिन गोवर्धन ने उसे ठुकरा दिया क्योंकि वो अपनी फैमिली को छोड़ के कहीं बाहर नहीं जाना चाहता। गोवर्धन उनसे कहता है कि सर आपने मुझे नहीं पहचाना। वो कहते हैं कि मैं तुम्हें कैसे भूल सकता हूँ, तुम एक अकेले हो जो मेरे ऑफर को ठुकरा दिए। वो माफ़ी मांगता है और जॉब के लिए बोलता है। वो अपॉइंटमेंट लेटर देने को कहते हैं। वो लिफ्ट में जाते हैं। वो दौड़ के आके उनसे कहता है मेरी एक और हेल्प कीजिए, दो साल की सैलरी एडवांस में दे दीजिए, मैं आपकी कंपनी में जी जान लगाकर काम करूंगा।
गोवर्धन एडवांस पैसे से पहले एक आईफोन खरीदता है और तुरंत इंदु को फोन लगाता है और उसे कहता है कि ये फोन लेटेस्ट फोन है। वो कुछ कहने को आती है, वो कहता है कि चुप रहो। फिर एक नई बाइक खरीदता है, उसका वीडियो भी इंदु को भेजता है और कहता है पेज नंबर थर्टीन में तुमने लिखा था गोवर्धन पुरानी बाइक चला रहा है, अब देखना कि पूरा सीन ही चेंज हो जाएगा। बच्चों को बड़ी स्कूल में एडमिशन कराता है और उनको एसी बस में स्कूल भेजता है। वो वीडियो भी इंदु को दिखाता है और कहता है ये सभी तुम अपनी बुक में लिख लेना, नहीं तो मैं बच्चों को ऊटी में एडमिशन करा दूंगा। वो कहती मेरी बात सुनो। वो कहता चुप रहो, मुझे बहुत काम है। गोवर्धन की दादी वीडियो निकालती है, उसमें वो कहता है पेज नंबर ठीक से याद नहीं, तुमने लिखा था गोवर्धन की भाभियों के पास पहनने के लिए गहना नहीं है। देखा बड़ी भाभी के गले में पंद्रह लाख का गहना, छोटी भाभी के गले में बारह लाख का गहना और देखो दादी के गले में फैंसी नेकलेस। वो कहती है तुम बहुत रईस हो, लेकिन मेरी बात तो सुनो। वो कहता है माई फुट। गुस्से से फोन को काट देती है। ऑफिस आके कॉल करता है, देखो अपनी आंखें खोल के देखो मैं कितने बड़े ऑफिस में काम करता हूँ। वो ऑफिस में आते हुए उसे वीडियो कॉल में दिखाता है। वो कहती है मुझे मालूम है, मेरी बात सुनो। वो कहता है तुमने पेज नंबर 46 में लिखा था गोवर्धन एक लाख सैलरी के लिए बहुत कष्ट उठाकर काम करता है, उस पेपर को फाड़ के लिखो मैं बहुत बड़ा रईस बन गया हूँ। वो कहती मेरी बात तो सुनो। वो कहता है चुप, एकदम चुप, ये मेरा लास्ट कॉल है, मेरे बारे में जानना है तो किताबों और पेपर में पढ़ लेना। गुड बाय बोल के जैसे ही बॉस का रूम ओपन करता है वहाँ इंदु बैठी रहती है। वो अपने फ़ोन को काटता है। उसे समझ नहीं आता है कि ये यहाँ क्यों बैठी है। उसे देख के हैरान हो जाता है, लेकिन रिएक्ट नहीं करता। यूएस प्रोजेक्ट को हैंडल कर रहा है। गोवर्धन से कहते कि ये है मेरी बेटी, इस ऑफिस के सीईओ। ये सुनते ही गोवर्धन के पैर तले जमीन खिसक जाती है। वो इंदु को मुड़ के देखता है, वो उसे देखती है। उसे याद आता है कि उसने इंदु के साथ क्या क्या किया, उसे थप्पड़ भी मारा। ये उसके लिए बहुत ही शॉकिंग बात है। वो चुपचाप वहाँ से चला जाता है। बाहर जाकर देखता है इंदु उसे ऊपर से देख रही है। उसके सामने ऐसा रिएक्शन करता है जैसे कुछ भी नहीं हुआ। मुड़ के बहुत ही फील करता है। अपने दोस्तों के साथ बैठ के ड्रिंक्स करता है और कहता है बॉस मुझे ऑफिस से निकालने से पहले मैं उस ऑफिस से बाहर आ जाऊंगा। उसके दोस्त पूछते हैं कि तुम क्यों उस कंपनी में काम करने गए। वो कहते हैं कि मुझे क्या मालूम कि वो एमडी की बेटी है, जल्दी उसके पैसे को वापस देना है। उसका दोस्त पूछता है कि कैसे, तुमने तो एक करोड़ लिए हैं। वो कहता है मैं अपने घर को गिरवी रख के लौटा दूंगा। उसका दोस्त कहता है तेरा घर छोटा है, कोई व्हाइट हाउस नहीं, बेचने से भी तुझे उतना पैसा नहीं मिलेगा। तभी उसे कंपनी से अकाउंट सेक्शन रमेश का फोन आता है। गोवर्धन कहता है मैं अपने दोस्तों से पैसे के बारे में बात कर रहा था, एमडी से दो हफ्ते का टाइम मांगी, मैं कैसे भी करके पैसा लौटा दूंगा। रमेश कहता है मैंने पैसे के लिए फोन नहीं किया, कल सुबह ग्यारह बजे यूएस प्रोजेक्ट के लिए यूएस जाना है, तुम्हारा वीसा तैयार है, ऑल द बेस्ट. ये सुनते ही वो खुश हो जाता है और कहता है उस लड़की को मालूम है कि उसने गलत किया है, इसलिए अपने पिताजी से उसने कुछ नहीं बताया। अब दिखाता हूँ कि मैं कौन हूँ। यूएस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करके इंडिया में खुद का कंपनी ओपन करूंगा। यूएस जाने की तैयारी चलती है। घर के सब लोग उसे ऑल द बेस्ट बोलते हैं। अपने दोस्तों से मिलके एयरपोर्ट जाता है। वो देखते है कि वहाँ इंदु बैठी है। वो रमेश को फोन करके पूछता है ये लड़की यहाँ पर क्यों है।
क्या वो मेरे साथ आ रही है? वो कहते हैं कि वो तुम्हारे साथ नहीं आ रही है, तुम मैडम के साथ जा रहे हो। वो कहता है ठीक है, लेकिन मेरे पास वो नहीं बैठना चाहिए। वो कहते हैं कि मैडम फर्स्ट क्लास में जा रही है, तुम इकोनॉमी में जा रहे हो। वो गुस्सा होकर जाने लगता है, मैं इकोनॉमी में नहीं जाऊंगा, मैं वापस आ रहा हूँ। रमेश कहता है कि वापस मत जाओ, पाँच मिनट में मैं तुमको फर्स्ट क्लास का टिकट दिलवाता हूँ। गोवर्धन फ्लाइट में बैठते ही फ्लाइट की फर्स्ट क्लास को अपनी फैमिली को वीडियो कॉल में दिखाता है। वहाँ इंदु बैठी रहती है। वो कहता है हम फैमिली सहित इसी फ्लाइट में फर्स्ट क्लास में जाएंगे। वो जाकर अपनी सीट में बैठता है। उसकी दादी से कहता है ये प्रोजेक्ट खत्म होते ही हम ऐसे एक फ्लाइट खरीद लेंगे। बच्चे इंदु को देखकर कहते हैं हमें इंदु चाची से बात करना है। गोवर्धन कहता है मेरी लाइफ में कोई लड़की नहीं है और ना ही तुम्हारे लिए कोई चाची, जो भी है वो दीदी है। फोन रखकर कहता है मैंने कहा था पास वाली सीट नहीं देना, जानबूझ के मुझे ऐसे सीट दिए। वहाँ बैठी एक लेडी गोवर्धन से पूछती है तुम्हारी शादी हो गई? वो कहता है एक्सपेक्ट किया था। वो उस लेडी से पूछता है आपके सर्कल में कोई लड़की हो तो बताइए शादी के लिए। वो कहती है मैंने इसलिए नहीं पूछा, तुम बहुत मासूम हो, शादी किसी तेज लड़की से कर लो। उसे गुस्सा आता है। वो कहता है कि कोई मुझे जजमेंट करने की जरूरत नहीं। एयरपोर्ट से बाहर आते ही इंदु को ले जाने के लिए एक लग्जरी कार आती है। गोवर्धन कार का डोर ओपन करता है। तभी वहाँ पे समत नाम के एक आदमी आकर कहता है ये मैडम का कार है, आपके लिए दूसरी कार है। वो वहाँ से गोवर्धन को एक होटल लेकर जाता है। होटल को देख के गोवर्धन कहता है होटल तो बहुत छोटा है, तुम्हारी मैडम इस होटल में एडजस्ट कर लेगी। समत कहता है ये तुम्हारे लिए है, मैडम के लिए मेंशन है। इंदु समत से फोन कर कर पूछती है गोवर्धन क्या कर रहा है। समत बताता है कि वो इस होटल में नहीं रहेगा बोल के बाहर बैठा है। वो फोन को स्पीकर में डालने को कहती है। वो गोवर्धन से कहती है कि जिस काम के लिए आए हो उस काम को चुपचाप करो तो सबके लिए अच्छा रहेगा, सेल्फ रेस्पेक्ट को बाद में देख लेंगे। दूसरे दिन सुबह सब ऑफिस आते हैं। गोवर्धन ऑफिस से नहा कर आता है। सब उसे हैरान होकर देखते हैं। समत के पास आकर कहता है होटल का बाथरूम बहुत गंदा है, मैं तो रोज यहीं पर नहाऊंगा। फिर इंदु को देखकर कहता है मेरे पास आयरन बॉक्स नहीं है, मुझे आयरन करना नहीं आता समत, तुम आयरन कर दोगे और मुझे किसी चीज की जरूरत होगी तो मैं तुम्हें समत समत बोल के बुलाऊंगा, तुम्हारी फैमिली मेंबर की तरह। अगले दिन सुबह सब ऑफिस के बाहर खड़े रहते हैं। इंदु आकर देखती है गोवर्धन वहाँ सो रहा है। समत उसे उठाता है। वो कहता है कि होटल का वास्तु ठीक नहीं है। इंदु को लंच में इंडियन फूड लाकर देते हैं। वो देखती कि गोवर्धन काम कर रहा है। वो उस खाने को समत के हाथ में गोवर्धन के लिए भेजती है। वो इंडियन फूड को देख के बहुत ही खुश हो जाता है और खाना खाने जाता है। इंदु को देखता है वो बर्गर खा रही है। वो समत से पूछता है मुझे देख के तुम्हें क्या लगता है, मैं दही खाना खाने वाला लड़का हूँ, तुम्हारी मैडम क्या खा रही है? वो कहता है कि बर्गर। गोवर्धन कहता है मुझे भी सेम बर्गर चाहिए। ऑफिस में एक लड़की गोवर्धन को सुनिए जी बोल के बुलाती है। ये सुन के उसे बहुत गुस्सा आता है। वो कहता है मुझे ऐसा मत बुलाओ, मेरा नाम गोवर्धन है, मुझे कोई ऐसे बुलाए मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। ऑफिस में सारे कोलिग को अपनी तरह धोती पहनाकर ऑफिस लाता है। समत इंदु से कहता है ऐसे ही चलेगा तो ये ऑफिस को बस स्टैंड बना देगा। इंदु को मालूम है कि गोवर्धन ये जानबूझ के कर रहा है। वो गोवर्धन को अपने मेंशन में रहने की परमिशन दे देती है। गोवर्धन से प्रोजेक्ट के बारे में पूछती है। वो उसे कुछ नहीं बताता, सीधे प्रेजेंटेशन के लिए चला जाता है और अपनी बातों से सबका दिल जीत लेता है। सब गोवर्धन की तारीफ करते हैं। इंदु के साथ मेंशन आता है। समत से पूछता है तुम्हारी मैडम क्यों मुंह लटका के बैठी है, सब लोगों को तो प्रेजेंटेशन पसंद आया, फिर क्या हुआ? इंदु कहती है प्रोजेक्ट के बारे में मुझसे डिस्कस करना था, मैं कस्टमर नहीं हूँ, प्रोजेक्ट के बारे में सबके साथ मुझे पता चले। घर आकर गोवर्धन कहता है इसको मुझे देख के जलस हो रहा होगा।
इसे ही नहीं बल्कि सब रईस लोग ऐसे ही होते हैं। हमारे जैसे मिडिल क्लास के लोगों को कोई तारीफ करे तो उन्हें गुस्सा आ जाता है। वो सोचते हैं कि सारे क्रेडिट उन्हें ही मिलने चाहिए। समत पूछता है, तुम दोनों के बीच में क्या प्रॉब्लम है बताओ। गोवर्धन कहता है, वो कहानी बहुत ही जलील है। समत कहता है कि तुम बताओ। गोवर्धन कहता है, तुम काम से बहुत टायर्ड होकर नहाने जाते हो, तब कोई तुम्हें विंडो से देखेगा तो तुम्हें कैसा लगेगा, और तुम्हें देख के तुम्हारे बारे में कोई किताब लिखेगा तो तुम्हें कैसा लगेगा। मेरे साथ ऐसा होता तो चलता, मेरे सारी फैमिली मेंबर के साथ ऐसा हुआ है। समत ये सुन के शौक होके बैठा रहता है। गोवर्धन कहता है, ऐसी है तुम्हारी सीईओ मैडम। ऑफिस में इंदू से मिलने एक लड़का आता है और वो उस प्रोजेक्ट के बारे में पूछता है। वो एक्सप्लेन करती है। वो इंदू का वीडियो निकालता है। कार में जाते हुए इंदू का वीडियो देखता है। तभी गोवर्धन उधर आकर उसका रास्ता रोकता है और उसे मारने लगता है। फिर उसके फोन से इंदू का वीडियो दिखाकर कहता है, ये वीडियो तुमने क्यों बनाया? इंदू को लगता है कि गोवर्धन उसके लिए लड़ रहा है, लेकिन गोवर्धन कहता है, इस वीडियो में मैं हूँ। उस लड़के से पूछता है कि मेरा वीडियो तुमने क्यों निकाला? तभी वहाँ पुलिस आती है। वो लड़का वहाँ से भाग जाता है। इंदू से समत कहता है कि गोवर्धन आपके लिए ही लड़ रहा था, लेकिन वो आपके ऊपर बहुत गुस्से में है, इसलिए मानने के लिए इनकार कर रहा है। वो आपकी केयर करता है, आप फालतू का अपना नाम बिगाड़ लिए। उसके बाथरूम में झांक के वो पूछती, मैं बाथरूम में झांकी? वो कहता है, मैं आपकी फीलिंग्स को समझ सकता हूँ, उसे आपने देखा चलता है, उसकी फैमिली के सारे मेंबर्स को देखने की क्या जरूरत थी, आप उसे पसंद करती हो तो शादी कर लो, फिर बाथरूम में झांको या बेडरूम में। वो समत को थप्पड़ मार के कहती है, मार डालूंगी तुम्हें, सोच समझ के बात करो। वो पूछता है, तो आपने बाथरूम में नहीं झांका? उसने तो मुझसे ऐसे ही कहा था। वो कहती, मैं उसकी फैमिली के बारे में एक किताब लिखी, इसलिए वो मुझसे गुस्से में है। समत पूछता है, उसके बारे में बुक लिखे, ऐसा क्या है इसमें? वो कहती कि इसके जैसा कोई नहीं है। गोवर्धन के फोन में सैलरी क्रेडिट हो गया के मैसेज आता है। वो समत से पूछता है कि तुम देखो ये तीस हजार है या तीन लाख? वो कहते हैं तीस हजार है। वो रमेश से कॉल करके पूछता है, हम सैलरी में तीन लाख बात किए थे, आप तीस भेजे हैं। वो कहते हैं कि आपने उस दिन कहा था मैं फर्स्ट क्लास में ही जाऊंगा, फर्स्ट क्लास टिकट का पैसा कटा होगा। गोवर्धन परेशान हो जाता है क्योंकि उसे बच्चों का फीस भरना है, बाइक का ईएमआई, घर में खर्च के लिए पैसा भेजना है। समत कहता है, मैडम से बोलो सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, क्यों टेंशन हो रहे हो? वो इंदू से कहता है, मेरा सैलरी कट गया है, मुझे पैसा देने बोलो, इंटरेस्ट सहित मैं दे दूंगा। वो उसे घूर के वहाँ से चली जाती है। समत कहता है, कोई ऐसे पैसा मांगता है? गोवर्धन कहता है, तो क्या मुझे भीख मांगने को कह रहे हो? मर जाऊंगा लेकिन उसके सामने भीख नहीं मांगूंगा। वो समझ से कहता है, मैं बचपन से फिल्म देखता हूँ, उसमें हीरो को फाइनेंशियल प्रॉब्लम आता है, वो एक ही रात में सारे प्रॉब्लम को सॉल्व कर देता है। ऐसा कोई स्कीम है अमेरिका में? समत उसे ऊपर से नीचे तक देखता है। अगले सीन में दोनों खड़े रहते हैं। कुछ लड़कियां आती हैं और समत को पैसा देती है और गोवर्धन का हाथ पकड़कर उसे कार में बैठने को कहती है। तभी गोवर्धन को समझ आता है कि समत उसे प्रोस्टिट्यूट बना के खड़ा किया है। वो लोग से कहता है कि आप लोग मुझे गलत समझ रहे हैं। वो कहते हैं कि हम लोग तुम्हारे लिए पैसा दिए हैं। वो कहता है, मेरे हाथ में पैसा दिए हो क्या? जिसके हाथ में दिए उसके पास जाओ। तब भी वो उसे नहीं छोड़ती।
तभी वहाँ इंदु आती है। वो कहता है, ये मेरी गर्लफ्रेंड है, मेरी शादी होने वाली है। वो इंदु से पूछती है। इंदु चुपचाप खड़ी रहती है। वो उसके पीछे खड़े होकर कहता है, मुझे बचाओ, कुछ तो बोलो। वो लड़कियां फिर से गोवर्धन को लेकर जाती हैं। इंदु उनसे कहती है, हाँ ये मेरा बॉयफ्रेंड है, सब लोग यहाँ से जाओ। वो चली जाती है। समत वहाँ आता है। इंदु समत से कहती है, ये प्रोजेक्ट कंप्लीट करना मेरे लिए और मेरी फैमिली के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के बाद उसे जो करना है वो करने दो, उसकी मर्जी। उसे घूर के जाती है। घर से गोवर्धन को कॉल आता है। वो समझ से कहता है, अब मैं क्या करूं? उसका बड़ा भाई कहता है,
ऑफिस से कोई आया है पैसा लेकर। वो आदमी तीन लाख रुपए उसके भाई के हाथ में देके जाता है। गोवर्धन का बड़ा भाई कहता है कि मुझे माफ कर देना, मैंने तुम लोगों को बहुत डिसअपॉइंट किया, मैं इस एग्जाम में जरूर पास हो जाऊंगा। समत कहता है कि प्रोजेक्ट कंप्लीट होने तक तुम्हारी फैमिली को हर महीने पैसा मिल जाएगा। मैडम ने कहा है तुम्हें कोई भी डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। वो इंदु के पास जाता है और बहुत ही हिचकिचाते हुए उसे माफी मांगता है। इंदु हंसती है। इंदु उसे प्यार करती है। फिर इंदु ने ऐसे क्यों किया, आगे कहानी में देखते हैं। इंदु और गोवर्धन करीब आने लगते हैं। दोनों एक साथ काम पे जाते हैं और वापस आते हैं। गोवर्धन काम करते समय बहुत सारी कोलिक वहाँ रहती है। इंदु वहाँ से सबको भेजती है। इंदु को ये अच्छा नहीं लगता कि कोई भी लड़की गोवर्धन के पास हो। गोवर्धन अपनी फैमिली के साथ फोन में बात करता है। इंदु वहाँ आती है। वो उसे बुलाकर फोन देता है और वहाँ से चला जाता है। वो बहुत खुश होती है। गोवर्धन के एमडी यूएस आते हैं। इंदु गोवर्धन के बारे में बहुत तारीफ करती है। वो बताती है कि उसके कारण ही प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ है। वो गोवर्धन को शाबाशी देते हुए जाते हैं। प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाता है। इस खुशी में पार्टी चलती है। इंदु के पिताजी कहते हैं, इस प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी को मैंने सिर्फ एक पर्सन को दिया था, उसके कारण ही आज हम सक्सेस हुए हैं। गोवर्धन खुश होता है कि उसके बारे में बोल रहे हैं, लेकिन वो इंदु का नाम लेते हैं। ये इंदु को अच्छा नहीं लगता, लेकिन वो सबके सामने कुछ कह नहीं पाती। एमडी गोवर्धन से पूछते हैं, तुम्हें कहीं बुरा तो नहीं लगा? वो कहता है कि क्या बात कर रहे हो सर आप, आपने जो भी किया ठीक ही किया, अपने बच्चों की तारीफ हमें ही करना चाहिए। इंदु ने इस प्रोजेक्ट के लिए बहुत हार्ड वर्क किया, मैं बहुत खुश हूँ। दोनों एक दोस्त की तरह करीब हो जाते हैं। प्रसन्न में दिखाते हैं। एक लेडी पूछती है, तो वो फिर से तुम्हारे प्यार में गिर गया? इंदु कहती, मैंने भी ऐसे ही सोचा था। अपनी फैमिली का मेंबर समझ के मैं रिलेशन की शादी में लेकर गई। वहाँ एक लेडी ने उससे पूछा, क्या तुम इंदु से प्यार करते हो? उसने कहा, अगर हम किसी को आई लव यू बोलते हैं तो इसका मतलब उसके साथ उसकी फैमिली को भी लव करते हैं। वो मेरे और मेरी फैमिली के बारे में क्या सोचती है, उसकी लिखी किताब से मुझे पता चल गया। किसी क्रिमिनल को अपने घर में रख के उसे सावधान से रह सकते हैं, किसी शराबी को अपने घर में रख के उसके ऊपर विश्वास करके रह सकते हैं, लेकिन कोई हमारा फायदा उठाकर हमारे विश्वास को तोड़कर हमें धोखा देता है, उसे मैं अपनी जिंदगी तो क्या अपने घर के गेट को भी नहीं छूने दूंगा। हम दोनों का बस प्रोजेक्ट वर्क का रिलेशनशिप है। यूएस प्रोजेक्ट को सक्सेस देकर अपने लाइफ में सेटल होकर अपनी फैमिली को अच्छे से देखना, उसको भी ये प्रोजेक्ट सक्सेस होना है, इसलिए हम दोनों एक फ्रेंड की तरह रहते हैं। उसने मुझे धोखा दिया है, उसके बदले उसे एक अपाहिज ही मिलेगा। वो लेडी कहती है, ऐसे क्यों बोल रहे हो? वो कहता है, मेरी जुबान की बातें सच होती है, देख लेना। इंदु बहुत फील करती है कि उसने अभी तो उसे माफ नहीं किया। वो समझ रही थी कि उसे प्यार करने लगा है।
तब से इंदु उससे दूर दूर रहने लगती है। वो अपनी फैमिली से बात करके फोन देता है, वो ठीक से बात नहीं करती। वो उसे नोट करता है, इंदु हमेशा खोई खोई रहती है। उसके बदलाव का कारण उसे समझ नहीं आता। वो उसे पूछ लेता है, क्या हुआ, दो तीन दिन से तुम क्यों खोई खोई रहती हो, कुछ प्रॉब्लम है क्या? वो उसे कहती है, मुझे क्या प्रॉब्लम हो सकता है, फाइनेंस प्रॉब्लम या करियर के बारे में प्रॉब्लम? मेरा प्रॉब्लम क्या है मालूम है, मैं तुम्हारी लाइफ में आई इसलिए प्रॉब्लम हुआ। मैंने तुम्हारे बारे में थीसिस लिखी, वो प्रॉब्लम है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है तुम्हें मालूम है? मैं तुम्हारा प्यार पाने के लिए तुम्हारे फैमिली का मेंबर बनना चाहती थी, वही मैं हार गई, यही मेरा प्रॉब्लम है। मैंने थीसिस लिखने के लिए तुम्हें किस नहीं किया, मैं तुम्हें सच्चे दिल से प्यार करती थी। वो रोते ही वहाँ से चली जाती है। दोनों वापस इंडिया जाते हैं। इंदु के पिताजी को फोन में कोई धमकाता है। तभी वहाँ गोवर्धन आता है और अपने एमडी को थैंक्स बोलता है। वो कहता है कि आपने यूएस प्रोजेक्ट के लिए मुझे दस करोड़ दिए, चेक लेते समय मुझे विश्वास ही नहीं हुआ कि इतनी बड़ी रकम मुझे मिली है। आपने मुझे कॉन्फिडेंट दिया है। आज की दुनिया में सब लोग सक्सेस ही देखते हैं। अगर कोई हमसे प्यार करेगा तो उसके लिए हमें सक्सेस होना या तो रिच होना चाहिए, नहीं तो हमारे जैसे मिडिल क्लास को जजमेंट कर देंगे। लेकिन आप ऐसे नहीं हैं। आप मिडिल क्लास मुझ पर विश्वास किया, मेरे टारगेट पर विश्वास किया, आपने हमारे लिए बहुत कुछ किया, इसके बदले मैं और मेरी फैमिली हमेशा आपके आभारी रहेंगे। वो जाने लगता है। एमडी उसे कहती है, तुम इंदु के बारे में बात कर रहे थे ना, उसने तुम्हारे ऊपर थीसिस लिखा, वो तुम्हारे और तुम्हारी फैमिली के बारे में थीसिस में क्या लिखी थी तुम्हें मालूम है? फ्लैशबैक में बताते हैं, इंदु कॉलेज में अपने थीसिस के बारे में बताती है। गोवर्धन एक साधारण लड़का है, उसकी फैमिली उसके लिए सब कुछ है, उसकी भाभी उसके लिए बहन जैसी है। वो सिर्फ अपनी फैमिली के लिए जी रहा है, अपनी फैमिली का सारा भार खुद देखता है। वो एक मासूम है, अपनी सारी इच्छा को दफना कर अपनी फैमिली की सारी जरूरतों को पूरा करता है। वो एक सच्चा इंसान है। उसकी फैमिली के साथ रहने में जो खुशी मिलता है वैसा खुश इस दुनिया में और कहीं नहीं मिलेगा। उसके साथ रहने से सुख, प्यार और सुरक्षा मिलती है। ऐसे इंसान की कहानी चार दीवारों में ही नहीं रहना चाहिए। कई फैमिली में आज के जनरेशन अपने माता पिता, भाई बहन की परवाह नहीं करते। उन्हें गोवर्धन के बारे में पढ़ना चाहिए, सबको जिंदगी क्या है समझ आएगी। हमारी लाइफ में चाहे कितना भी प्रॉब्लम आए, कभी भी अपनी फैमिली को छोड़ना नहीं चाहिए। आज के जनरेशन के लिए एक किताब है, पढ़ के सबको पता चलेगा कि आज के जनरेशन में ऐसा भी एक इंसान रहता है। इसलिए मैंने गोवर्धन के बारे में थीसिस लिखा, द मैन. अगर वो समझता है कि मैंने उसका अपमान किया है तो मैं उसे माफी मांगूंगी। अगर उसने मुझे अपना लिया तो मुझसे बड़ा भाग्यशाली इस दुनिया में और कोई नहीं होगा। उसने मुझे नहीं अपनाया तो मैं अपनी जिंदगी के आखिरी क्षणों तक उसे याद करती रहूंगी। अपनी फैमिली के लिए, अपने जीवन की हर खुशी को त्यागने वाले के लिए क्लैप बस नहीं होगा। सब खड़े होकर उसके लिए विश करेंगे। सब खड़े होकर क्लैप करते हैं। ये सुनते गोवर्धन की आंखें भर जाती है। वो इंदु को फोन करता है। एमडी कहते हैं कि उसे तुम बात नहीं कर पाओगे। वो बताते कि उससे मिलने एक मिनिस्टर आए थे। उन्होंने कहा कि मैं बहुत सालों से पॉलिटिक्स में हूँ, मेरे बाद मेरा पोता मेरी जगह इलेक्शन में खड़ा होने वाला था। मैंने उसके लिए सीट भी कंफर्म करके रखा था। उसने कहा इलेक्शन के बाद मैं बिजी हो जाऊंगा, इसलिए अभी मैं अपने फ्रेंड के साथ यूएस घूम के आता हूँ। वहाँ उसने तुम्हारी बेटी को देखा, वो उसे बहुत पसंद आई। गोवर्धन ने मेरे पोते को मारा, पुलिस के डर से वहाँ से भाग रहा था, तभी उसका एक्सीडेंट हो गया। मैंने बड़े बड़े डॉक्टरों से उसका ट्रीटमेंट कराया। उन्होंने कह दिया कि अब ये कोमा में ही रहेगा। नर्स को घर में रख के उसकी देखभाल करने को सोचा, लेकिन मुझे नर्स पर विश्वास नहीं। पत्नी की तरह कोई भी अपने पति की देखभाल नहीं करेगा।
इसलिए मैंने अपने पोते की शादी करने की सोची। उसके लिए मैंने तुम्हारी बेटी को चूज किया क्योंकि वो उसकी पसंद है। उसी के कारण उसका एक्सीडेंट हुआ। तुम्हारी बेटी का फर्ज बनता है कि वो अपने पति की देखभाल करे। अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो मैं तुम्हें ही नहीं बल्कि तुम्हारी बेटी को भी मार डालूंगा। गोवर्धन वहाँ से अपनी दादी के साथ इंदु को देखने जाता है। उसकी दादी कहती है, सब लड़ाई के लिए चाकू तलवार लेकर जाते हैं, तुम ये किताब लेकर जा रहे हो। वो कहता है, चुपचाप बैठ, सब तेरे कारण ही हो रहा है। वो पूछती, मैंने क्या किया? वो कहता है, तूने तो उस लड़की को मेरे सर पे बैठाया। एक शादी के घर में सबको किताब देते हैं। वो एक चेयर पर बैठता है। एक और लेडी उसे कहती है, ये मिनिस्टर का चेयर है। पूछती है कि तुम कौन हो? वो कहता है कि मैं लड़की की तरफ से हूँ। दादी सबको बुक देती है। गोवर्धन कहता है, मैं जिसलिए आया हूँ, अगर वो मुझे नहीं मिला तो मैं क्या करूँगा जानने के लिए इस बुक को पढ़ो। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि उस लड़की ने बहुत अच्छा बुक लिखा है। सबको पढ़ने को कहता है। सब चुपचाप खड़े रहते हैं। दादी को पढ़ने को कहता है। दादी बुक रख कर बोलने लगती है। वो बुक में लिखी सारी बातों को बताती है। गोवर्धन पूछता है, तुम कब बुक पढ़ी? वो कहती है, मैंने पहले पढ़ लिया। वो पूछता है, तुमने मुझे बताया नहीं। वो कहती है, तुम तो बोलने का समय ही नहीं देते हो। मिनिस्टर को फोन करके वहाँ आने बोलते हैं। वो घर आते ही उसके साथ आए आदमी गोवर्धन को मारता है। वो दादी से कहता है, चुप क्यों हो गई, पढ़ो। वो पढ़ने लगती है। गोवर्धन चुपचाप मार खाते जाता है। फिर उन लोगों को मारता है। बाहर से कई गुंडे गोवर्धन को मारने आते हैं। वो सबको मार गिराता है। तभी मिनिस्टर कहता है, मारो, कितने लोगों को मारोगे? तुम्हें मारने सभी इलाका से लोग आ रहे हैं। तभी इंदु सुनिए जी बोलती है। वो उसे देखता है। वो मिनिस्टर की तरफ देखती है। मिनिस्टर गोवर्धन को शूट करने वाला है। वो उस बुलेट से बच जाता है। वो मिनिस्टर से कहता है, तुम्हें मारने मुझे एक मिनट भी नहीं लगेगा। कितने लोगों को और मारना है बताओ, मैं मरते दम तक इंदु के लिए सबको मारते रहूंगा। वो मिनिस्टर से पूछता है, आपको क्या प्रॉब्लम है बताओ, आपके पोते की देखभाल करना है, दीजिए मुझे दे दीजिए, मैं उसकी देखभाल करूंगा। मेरे दो भाई हैं, इसे अपना तीसरा भाई समझ के उसे देख लूंगा। मुझे भी दुख हुआ आपके पोते के बारे में जानकर, उसने जो किया उसके लिए सजा बहुत बड़ी है, लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ, आप क्या कर सकते हैं, वो क्या कर सकती है। किसी इंसान का हाथ पर है तभी वो इंसान है, मुझे दे दीजिए, मैं अपने घर लेकर जाता हूँ। मिनिस्टर उसकी बातों से पिघल जाते हैं। इंदु अंदर जाती है। वो उसके पीछे भागता है। वो देखता है कि मिनिस्टर के पोते के हाथ से वो अपने गले में मंगलसूत्र पहन रही है। वो उधर आकर उसके हाथ को झटक देता है और पूछता है कि तुम क्या कर रही हो। वो कहती है, तुमने कहा था ना कि मुझे एक अपाहिज मिलेगा, वो मिल गया। वो कहता है, तुमने कहा था कि तुम मुझे देख लोगी, तुम्हारा गुस्सा मेरे ऊपर है ना, तो मुझे मारो। वो उसे थप्पड़ मारती है। वो कहता है, बस सब ठीक हो गया, अब चलो। इंसान होने से मारना और डांटना उसकी लाइफ में रहता ही है। फिर भी इंदु उसे नाराज रहती है। वो अपनी दादी को बुलाता है। दादी इंदु से कहती है, ये थोड़ा गुस्सा वाला जरूर है, इसके बारे में पूरी तरह से तुम्हें ही पता है। अगर तुम इसे छोड़ के चली जाओगी तो इसका क्या होगा। इंदु रोती है। दादी गोवर्धन को उसे हक करने को कहती है। वो इंदु को हक करता है और उसे माफी मांगता है। वो कहती है, तुम मुझे लाइफ लॉन्ग देख लोगे? वो कहता हाँ। वो उसे बात करते जाती है। वो उसे चुप करने के लिए किस देते जाता है। गोवर्धन वहाँ से अपनी दादी और इंदु को लेकर जाता है। फिर बड़ी धूमधाम से इंदु और गोवर्धन की शादी होती है। ऐसे ही मूवी खत्म होती है। दोस्तों, आप लोगों की मूवी कैसी लगी हमें कमेंट में बताइए। अगर मूवी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक करना ना भूलिए। ये मूवी आपको फैमिली की अहमियत को समझाएगी। थैंक यू। फिर मिलते हैं अगली मूवी के साथ। तब तक के लिए हमारे सब्सक्राइबर और व्यूअर्स को बहुत सारा प्यार।